हाई फ्रेंड्स में किरन और मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ मेरे यूटूब चैनल पे जो है स्वाराज्य बहुत बड़ी खुश खबरी हो रही गाईस मैं आपको बताते समय कि यहाँ पे IBPS ने वापस से वेकेंसी के लिए नोटिफिकेशन आउट किया है गाईस अपने फाइदे के लिए बना के रेकाइट के क्योंकि यहाँ पे एक हजर पोस्ट हो या एक लाग पोस्ट हो हमें बस एक पोस्ट निकालनी है तो एक पोस्ट मिलेगी ओफिसर की मिलेगी पोस्ट की बात करें यह ओफिसर की पोस्ट है जाग जाओ अभी भी मैं आपको बता रहा हो कि आपको यह वापस से मौका नहीं मिलेगा अभी आप इसे तुरंट अपलाए कर दो अभी थेरा रुख जाओ छे तारिक आने दो छे तारिक जैसे आती है तो इसका जो आविदन है आप छे तारिक से कर सकते हो यह जो नोटिफिकेशन है उन्हें आउट किया था कल इसलिए मैंने आपको यह वीडियो मैंको लगा कि इनको भी बताना चाहिए इसलिए मैंने ये वीडियो बैया आपके लिए बनाया गाईस ठीक है तो वीडियो शुरू करने से फिले में आपको बताना चाहता हो गाईस कि अगर आप मेरे यूटुब चैनल पे नए हो तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और उसकी साथी बैल आइकन को दबा दीजे ताकि आपको लेटेस इंफोर्मेशन जल से जल प्राप्त हो सके तो गाईस चलते आप अगर आप नए हो तो इस चैनल को नीचे आपको लालकर का जो बटन है उसको दबाना है और उसके साथी जो छोटा सा ननना सा एक प्यारा गंटा दिख रहा नगाईस उसको आपको हलकी आतों से दबाना है ताकि आपको लेटेस जो न्यूज है यह नोटिफिकेशन है आपको free of cost में आपको देख पाओगे ठीक है तो आप इसे जरूर इसका लाब उठा लेना ठीक है गाईस यो कि गाईस यह मोका आखरी है बार बार मोके नहीं आते हैं मोके पे चोका मारना है हमें ठीक है तो चलिए देखते हैं इस नोटिफिकेशन को जैसे आप मेरे home screen पर देख पा रहे हो गाईस यह जो भरती निकली है आई बीपीएस में तो इसमें मैं आपको बतना चाहता हो आपको जो department मिलेगा वो IT officer IT का मतलब क्या होता है गाईस ठीक है IT का मीनिंग क्या होता है income tax officer scale level का first officer आप हो बन सकते हो जिसमें आपको 211 पोस्ट मिल रहे है दो 19 पोस्ट मिल रहे है एग्रिकल्चर फिल्ड ऑफिसर जो second number का point है उसमें आपको सबसे ज्यादा पोस्ट मिल रहे है आठ सो पचास पोस्ट मिल रहे है उनमे राज सभा अधिकारी इसमें आपको सब मिला की पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे आपको सत्तर पोस्ट मिल रहे है lawyer officer के लिए यहाँ पे आपको 75 post मिल रही है अगर आप HR बनना चाहते हो या personal officer बनना चाहते हो तो इसमें आपको 81 post मिल रही है और marketing officer के लिए यहाँ पे scale 1 जो है इनको यहाँ पे 302 post मिल रही है तो इतनी अच्छे opportunity आपको मिल रही है तो आप इसे जरूर आवितन करोगे या नहीं करोगे आप मुझे comment section में जरूर बता देना ठीक है क्योंकि guys यह आखरी मौका है वापस से यह मौका आपके पास नहीं आएगा फिर आप पस्ता होगे मैंने उस समय अगर form बरा होता तो बहुत आच्छा होता मौके पे चोका मारो guys हमें एक post चाहिए बस हमें लाखो की नहीं पड़ी है हमें एक post की चाहिए उसके लिए हमें कड़ी मेहनत करनी है exam पास करना है इतना ध्यान में रोको ठीक है guys तो उसके आगे में आपको बतना चाहिए कि इसमें जो online आप 6 तारिक से आविदन कर सकते हो आपको इसमें से कौन-कौन से branch मिलेगे participate जो organization अलाबाद bank आंध्रावेन, bank of बरुदा, bank of इंडिया, bank of महाराष्ट्रा Canada bank, central bank of इंडिया, corporation bank, dina bank, idbi bank तो यह जो आप देख पारें मेरे home scene पे, यह सब bank जिग है organize किया गया है, ठीक है guys तो आप इसे अच्छे से पढ़ लेना और इसमें मैं आपको बतना चाहता हूँ इसमें सबसे जो अच्छी बात मुझे लगी, वो है guys, जो आपके आविदन जो बलकि 6 तारिक से चालो हो जाएगे और इसकी आखरी रेट जो है guys यह 26 तारीक है इसमें क्या किया है उन्होंने guys इसमें आपको online आपकी exam कब होगी, online की डेड़ देर चुकी है, तो अभी आप में को बोलगा guys, कि आप इसे आविदन करोगे या नहीं करोगे आपकी जो exam होगे guys यह 29 और 30 December को होनी वाली तो आप मुझे बताओ आप इस फॉर्म के लिए आविदन करोगे या नहीं करोगे आप जरूर इस फॉर्म के लिए आविदन करना, क्योंकि आपकी जो exam है guys वो आपको यहाँ पे 29, 30 को सबसे पहला आपका exam होगा और जो आपका मेंस होगा वो 27th of January को होगा और February में आप चले जाओगे इंटर्यू में इतनी अच्छी आप वोच्निटी मिल रहेगा जिसमें आपको date दिया है exam का आविदन कर से चालोगे guys तो 6 तारिक से चालोगे खतम कब होगे guys तो आपके जो आविदन है 26 तारिको खतम हो जाएगे उसमें बचता है कितना time guys अगले महीने आपकी exam आ जाती है exam की पढ़ाई करो अब भी से चले हो जाओ जिनको officer बनना है कि मैं कुछ कर सकता हूँ मैं कुछ दिखा सकता हूँ तो guys अभी से पढ़ नहीं चलो करो आपकी exam की date भी दे गए रहे तो 29-30 को आपकी exam होगी और अगले महीने जैने वारी में आपकी जो मेंस का first paper है वो होगा और February में आप interview चले जाओगे और भगवान करो अगर आपको job लगती है guys तो इतनी बड़ी खुशे होगी कि आपको बता नहीं सकता कि बहुत बड़ी खुशे हो जाएगी तो आप इसे जरूर आवेदन कर सकते हो और क्योंकि guys यह officer की post है इसलिए मैं आपको बोल रहा हो कि आप इसे जरूर apply करे qualification की बात करतेगा इसा भी हाँ पर हम लोग ठीक है अगर आप BTEC हो graduate हो या आपने MBA किया है तो आप इस बर्दी के लिए जरूर भर सकते हो जैसे आप मेरे home screen पर देख पारे हो guys इन्हों यह post के वाइस divide किया ठीक है तो इसमें अगर आप आइटी ऑफिसर के लिए जाते हो आपकी जो एज लिमिटे कम से कम 20 से लेकि 30 साल होनी चाहिए सेस्ट को 5 साल वह भी सी को 3 साल चलो वह लोगों को तो reservation है उनको छोड़ दिया उनको reservation को उठाए जनरल ओपन वाले क्या करें गई जनरल वाले भी officer बनना चाहते है न अभी से पढ़ाई लगाओ अभी से पढ़ाई करो तब भी जाके कब कुछ हो सकता है ठीक है और जिसमें आपको चार साल का engineer यह आपको डिगरी होनी चाहिए computer science की आप दिये सब कुछ चीज आना है मेरे home screen पर देख पारे हो आप उसे अच्छे से पढ़ लेना ठीक है गाइस यह अगर आप पोस्ट ग्राजवेट हो तो भी आप इसे भर सकते हो तो इसमें इस डिपार्टमेंट है इननों डिवाइड किया है कौन से लाइबल के हो कौ तो गाइस मैं आपको बतन है यह जो आविदन आपको online करना है इसका link में आपको description box में दे दोंगा अगर आपको कोई दिक्कत आती है काईस तो आप मुझे directly directly मुझे WhatsApp पे message कर सकते हो कि मुझे सर मुझे यह समझा नहीं है आप में को समझाओ मैं जरूर समझाओंगा 100% अग तो गाइस आगर कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करें आप भी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो जर से जर मेरे चैनल को subscribe करें ठीक है जिसमें आपको पताना चाहता हो गाइस आपकी जो एक्जाम है सबसे पहले और जो मतलब इसमें जो फर्स्ट पोस्ट है जो है लॉयर ऑफिसर और राज सभा अधिकारी के लिए तो इन्हों नहीं यहाँ पर इंग्लिश लैंग्वेज रीजनिंग जन्रल आवेरनेस और इसमें सब मिला कि टोटल आपके कितने को कोशन पुछ जाएगे और मैक्जिमम कोशन कितने और कौ जो है डिसेंबर में होनी वाली है तो इतने खुशे हो रही है कि आपकी जो एक्जाम है डिसेंबर अभी आप फॉर्म भूरोगे नेक्स्ट मन्त में एक्जाम ऐसा कितना फास्ट काम कर रहा है देखो गाईस अगर आपको ऑफिसर बने तो आप इस पोस्ट के लिए जरूर फॉर्म भर सकते हो गाईस और यह पोस्ट अपनी खुट की हो सकती है अगर आप थोड़ा सा मैनत करोगे तो आप गर आप मैनत करते हो तो आप मान के चलो कि आपकी यह जो एक पोस्ट है एक हजार में से एक पोस्ट चाहिए गाईस आपको खाली एक पोस्ट आप वो निका करते तो यहां पर आपको 100 रुपीज का online चलन या आप netbank credit card से पी पे कर सकते हो या और यहां पर जो अधर category है मतलब general हो गया OBC हो गया तो इनको यहां पर 600 रुपए देने पड़ेगे ठीक है गाइस अगर आगे कोई दिखकर आती है तो आप मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना कि मुझे समाज में नहीं आ रहा है सर आप मुझे बताओं मेरा WhatsApp नमबर लिलो 91450505043 यह मेरा WhatsApp नमबर है गाईस आप मुझे कभी भी calls कर सकते हो कभी आपना जो questions से मुझे पूछ सकते हो directly वीडियो अच्छा लगे तो इसे जरूर लाइक क जानते हैं तो हाथ सब का पकड़ के आगे लिखे जाना यह हमारी जिम्मेदारी है वीडियो अच्छा लगे तो इसे जरूर लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ठीक है तो में अगले वीडियो में तब तक ख्यार रखेगा और चैनल को सब्सक्राइब करना की रखें तो आप इसे जरूर देख लेना ठीक है वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और गाइस पड़ाई करो दिल से जैहिन जै भारत